नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात करते हैं, लोक प्रशासन की बात कर रहे थे। अब लोक प्रशासन में जो देखते हैं, लोक प्रशासन का एक विषय के रूप में जो है किस प्रकार से इसका उद्विकास हुआ, इसकी बात करते हैं। ठीक है, एक अनुशासन विषय के रूप में एक किस तरीके से ये इसका उद्विकास हुआ उसकी बात हम करेंगे। लोक प्रशासन का एक अनुशासन विषय के रूप में जो है उद्विकास किस तरीके से होता है। ये नोट्स जो है दिनेश गहलोत सर की क्लास, ऑफलाइन क्लास के नोट्स हैं। आवाज़ मेरी है, लिखे मैंने हैं, पर सब सर के हैं, तो उन्हीं के आशीर्वाद से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आप लोग किसे अपना प्यार दीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में। चलिए शुरू करते हैं लोक प्रशासन का एक अनुशासन विषय के रूप में उद्विकास। तो किस प्रकार हुआ, इनके अलग-अलग चरण हैं, अलग-अलग चरणों के हिसाब से बात करते हैं। इसका फर्स्ट चरण हम देखते हैं। पहले ही चरण में 1887 से 1926 तक का फर्स्ट जो है इसका चरण आता है, पहला चरण आता है। ठीक है, पहला स्टेप इसकी बात करें, 1887 से 1926 तक का टाइम पीरियड जो है प्रथम चरण के अंतर्गत आता है। इसमें देखिए राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन, इसमें राजनीतिक प्रशासन का जो, जो है दो विभाजन होता है, दो विभाजन हो जाते हैं राजनीतिक प्रशासन के द्विविभाजन। ठीक है, इसको राजनीतिक प्रशासन का पहला चरण है, इसको याद रखना, पहला चरण है, इसको राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन के नाम से जाना जाएगा। ठीक है ना, पहला चरण ही राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन। अमेरिका के राजनीतिक विज्ञान के प्रोफेसर हुए वुड्रो विल्सन। कौन से विल्सन? वुड्रो विल्सन। ठीक है, इनकी पुस्तक, इनकी पत्रिका थी, अब हमने पहले देखी थी, पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली। ठीक है, 1887 में इनका एक लेख था द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, 1887 में छपा। विल्सन ने जो है, विल्सन जो है अमेरिका के प्रशासन में सुधार करना चाहते थे। विल्सन जी जो है, वुड्रो विल्सन जो है, ये अमेरिका के जो प्रशासन है उसमें सुधार करना चाहते थे। इस कारण से उन्होंने प्रशासन के लिए एक अलग विषय की मांग की। उन्होंने ये अमेरिका के प्रशासन में कुछ सुधार करना चाहते थे, इसलिए इन्होंने प्रशासन के लिए एक अलग विषय की बात कही इन्होंने। अब विल्सन के अनुसार किसी संविधान की रचना जो है करना सरल कार्य है। उन्होंने कहा, विल्सन कहते हैं किसी, किसी संविधान की रचना करना सरल कार्य है, जबकि उस संविधान को लागू करना कठिन कार्य है। बिल्कुल, ये क्या कहते हैं कि संविधान की रचना करना तो एक सरल कार्य है, संविधान की रचना कर दी, इतना कठिन नहीं है जितना उसको संविधान को लागू करना है। ठीक है, अब विल्सन के अनुसार संविधान को लागू करना प्रशासन का कार्य है। जो संविधान है उसको लागू करने का कार्य जो है प्रशासन का कार्य है। अतः दोनों कार्य जो है अलग अलग होने के कारण इनके विषय भी अलग अलग होने चाहिए। ये कौन कहता है? ये वुड्रो विल्सन कहता है। ठीक है, ये भाई संविधान का जो है निर्माण करना सरल कार्य है, लेकिन उसे लागू करना कठिन कार्य है।
विल्सन की इस मांग को जो है विल्सोनियन क्राई कहा गया। विल्सोनियन क्राई ही राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन का आधार है। तो राजनीतिक प्रशासन का जो है, राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन का आधार है, आपसे पूछ लिया जाएगा, ऑप्शन दे दिया जाएगा, उसमें से विल्सन, विल्सोनियन जो क्राई है ये आधार है, क्योंकि इन्होंने जो है यही मांग की थी कि अलग-अलग विषय होने चाहिए। अमेरिका के विद्वान जो है फ्रैंक जे गुडनो, उसके बाद आते हैं फ्रैंक जो जे गुडनो आते हैं, ठीक है। फ्रैंक जे गुडनो ने विल्सन की इस बात को आगे बढ़ाया, ठीक है। और उन नाइनटी यानी उन्नीस सौ में जो बात करें, उन्नीस सौ में जो है पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेशन इसकी पुस्तक आती है, politics, politics and administration, politics and administration जो पुस्तक आती है वो फ्रैंक जे गुडनो की आती है, ठीक है। ये इसी बात को आगे बढ़ाते हैं। अब गुडनो ने जो है, गुडनो ने अपनी इस पुस्तक में राजनीतिक और प्रशासन में अंतर बताया, डिफरेंस बताया दोनों में, राजनीतिक, राजनीति और प्रशासन में क्या क्या बताया देखते हैं। इनकी योग्यता निर्वाचन है, पर सबसे पहले राजनीति में देखें, राजनीति में क्या इनकी योग्यता, ठीक है, बल्कि जो प्रशासन में क्या है ये चयन होकर आते हैं। योग्यता निर्वाचन है, ये, ये जनता द्वारा चुन के आते हैं राजनीति में, बल्कि प्रशासन में ये एक योग्यता प्रोसेस के हिसाब से चुन कर आते हैं। ये मुख्यतः नीति निर्माण का कार्य करते हैं। कौन? राजनीति वाले। राजनीति वाले क्या करते हैं? नीति निर्माण का कार्य करते हैं, जबकि प्रशासन क्या करता है? उन नीतियों का क्रियान्वयन करता है। ये जनता से निकटता से जुड़े हुए रहते हैं, राजनीति वाले होते हैं जनता से जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है। बल्कि ये जो है प्रशासन वाले, इनका जनता से कम संपर्क रहता है। और राजनीति वाले हैं, इनका जो है इन्हें किसी प्रकार का प्रशिक्षण नहीं दिया जाता, अतः इन्हें कम अनुभव होता है, प्रशिक्षण नहीं दिया जाता, इन्हें अनुभव के अनुभव भी जो है कम होता है, ठीक है। ये जो है फिर प्रशासन वाले, इन्हें अनुभव होता है, ठीक है, इन्हें ये प्रशिक्षित भी होते हैं। अब गुडनो ने अपनी पुस्तक में राजनीति को राज्य की इच्छा, राजनीति को क्या, राजनीति को क्या कहा? राज्य की इच्छा तथा प्रशासन को शिक्षा का क्रियान्वयन का। गुडनो ने अपनी पुस्तक में जो राजनीति को, राजनीति जो इसको क्या कहा? राज्य की इच्छा, राज्य की इच्छा है कि ये होना चाहिए, ठीक है ना। राज्य की, जैसे कि राजनीति क्या करती है? नीतियों का निर्माण करती है, कानूनों का, तो एक इच्छा है कि ये होना चाहिए, क्या है ये इच्छा है कि ये होना चाहिए, चाहिए वो इच्छा है। अब उन इच्छा की पूर्ति कौन करता है, यानी कि उन इच्छा का क्रियान्वयन कौन करता है? उन इच्छा को क्रियान्वयन करता है प्रशासन, ठीक है। प्रशासन क्या करता है? उन उस इच्छा का क्रियान्वयन करता है जो इच्छा राज्य की है, राज्य की इच्छा राजनीतिक।
गुडनो को अमेरिका के लोक प्रशासन का जनक कहा जाता है। लोक प्रशासन का जनक तो वुड्रो विल्सन हो गया, ठीक है। लेकिन अमेरिका का लोक प्रशासन का जनक आ जाए तो वो होगा गुडनो। कौन होगा? गुडनो होगा। अब जो इसके बाद बात करते हैं 1926 में, यानी 1926 में, 1926 में एल डी वाइट। अब कौन आते हैं? एल डी वाइट आते हैं। इनकी जो पुस्तक है उसका नाम है एन इंट्रोडक्शन, यानी an introduction to the study of publicadministration, an introduction to the study of publicadministration जो है इनकी पुस्तक है। किनकी? एल डी वाइट की, 1926 में लिखते हैं। नामक इन्होंने ये जो पुस्तक लिखी लोक प्रशासन की पहली पाठ्य पुस्तक कहा जाता है। कह दिया जाए लोक प्रशासन की पहली पाठ्य पुस्तक एल डी वाइट द्वारा लिखी गई, 1926 में लिखी गई और इस पुस्तक का नाम है an introduction to the study of publicadministration. किसके द्वारा लिखी गई? एल डी वाइट के द्वारा। ये लोक प्रशासन की पहली पुस्तक इसको कहा जाता है। अब देखें सेकंड चरण, कौन सा चरण? द्वितीय चरण देखते हैं। द्वितीय चरण जो सेकंड चरण है, ठीक है, इस द्वितीय चरण में बात करें इसका टाइम पीरियड आता है 1927 से 1937 तक, यानी 1927 से 1937 तक का जो है ये टाइम पीरियड आता है। इस टाइम पीरियड को सिद्धांतों का युग कहा जाता है। पहला क्या था? राजनीति का द्विविभाजन था, ठीक है, पहला चरण का। लेकिन अब सेकंड जो आता है 1927 से 1937 का, इसे सिद्धांतों का युग कहा जाता है, सिद्धांतों का युग। तो सिद्धांतों का युग कौन से चरण को कहा जाता है? तो दूसरा याद रखना, ठीक है। अब बात करते हैं 1927 में विलोबी आए। कौन से आए? विलोबी 1927 में, ठीक है। Principle of the publicadministration, principles of the publicadministration इनकी पुस्तक है, 1927 में आती है। किसकी? विलोबी की। ये लोक प्रशासन के सिद्धांतों पर पहली पुस्तक, याद रखना, पहली पाठ्य पुस्तक लोक प्रशासन की तो एल डी वाइट द्वारा होगी, an introduction to the study of publicadministration. और जो है ये बुक जो है सिद्धांतों पर है, यानी लोक प्रशासन के सिद्धांतों पर पहली पुस्तक पूछ लिया जाए तो principle of the publicadministration पुस्तक इसकी विलोबी की, कब लिखी गई? 1927 में। आगे बात करते हैं, फिर आगे बात करते हैं 1916 में। कब? 1916 में हेनरी फेयोल, फेयोल साहब आते हैं, हेनरी फेयोल आते हैं नाइनटीन ट्वेंटी, उन्नीस सौ सोलह में, ना, यानी उन्नीस सौ सोलह, नाइनटीन सिक्सटीन में, उन्नीस सौ सोलह में हेनरी फेयोल आते हैं। कौन आते हैं? हेनरी फेयोल। इन्होंने जो है जनरल एंड इंडस्ट्रियल एडमिनिस्ट्रेशन इन्होंने पुस्तक लिखी 1916 में। जनरल एंड इंडस्ट्रियल पुस्तक आती है, हेनरी फेयोल लिखते हैं। इस पुस्तक में क्या है, फेयोल ने अपनी इस पुस्तक में प्रशासन के 14 सिद्धांत दिए। प्रशासन के कितने सिद्धांत दिए फेयोल ने? 14 दिए। फेयोल 14 सिद्धांत याद रखना, फेयोल 14।
फेयोल के सिद्धांत कितने थे? चौदह, ठीक है। ये पुस्तक फ्रेंच भाषा में थी। कितनी, कौन सी भाषा में थी? ये फ्रेंच भाषा में थी। उन्नीस सौ उनतीस में इस पुस्तक का अंग्रेजी में अनुवाद प्रकाशित हुआ। पहले जो 1916 में ये फ्रेंच भाषा में थी, उन्नीस सौ उनतीस में जो है ये इसका अंग्रेजी में अनुवाद हो गया। ठीक है। लुतिर गुलिक ने जो दस तथा लिंडर्स उर्विक ने आठ जो सिद्धांत दिए थे, याद रखना साहब। चौदह याद रखना किसने दिए? फेयोल ने। गुलिक, लुथर गुलिक ने दस दिए, लिंडस उर्विक, ठीक है, इन, इन्होंने लिंड से उर्विक ने कितने दिए? आठ दिए। अब बात करते हैं गुलिक और उर्विक ने जो है, उर्विक ने उन्नीस सौ सैंतीस में papers on the science of administration, उन्नीस सौ सैंतीस papers on the science of administration पुस्तक लिखी और इस पुस्तक में इन्होंने पोस्ट कॉर्ब नामक सिद्धांत दिया। तो पोस्ट कॉर्ब सिद्धांत आ जाए तो गुलिक और उर्विक दोनों याद रखना। गुलिक उर्विक पोस्ट कॉर्ब सिद्धांत दिया, ठीक है ना, पोस्ट कॉर्ब सिद्धांत दिया। ये निम्न सिद्धांत है कि पोस्ट कॉर्ब सिद्धांत का फुल फॉर्म अपन देखेंगे इसको, ठीक है। इस सिद्धांत में क्या क्या है? P O S D, P O S D C O R B. देखिएगा सी के साथ स्मॉल ओ है, ये सी ओ शामिल है, याद रखना, ठीक है। अब देखते हैं, सबसे पहले बात करते हैं अब इसका मतलब क्या है। पोस्ट कोर में जो भी पी है, पी हो, एस है, S D, C O R B, इसका जो मतलब है वो देखते हैं। पी इसमें क्या है ये देखते हैं। पी, पी का मतलब है प्लानिंग। प्रशासन में जो है सिद्धांत में सबसे पहला देखते हैं पी प्लानिंग है। प्लानिंग का मतलब नियोजन है, किसी भी कार्य को करने के लिए प्री प्लानिंग, उसकी तैयारी कर, ठीक है, नियोजन। किसी भी कार्य करने से पहले उस पर विचार विमर्श करना नियोजन कहलाता है। अब ओ पोस्ट कोड में पी ओ ओ है, इसमें ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन, ठीक है, योजना। अब योजना को जो है पूरा करने के लिए मानवीय, मानवीय और भौतिक संसाधनों की आवश्यकता रहती है, मानवीय और भौतिक संसाधनों की आवश्यकता रहती है। तो उसकी व्यवस्था करना किसमें आता है? ऑर्गेनाइजेशन में आता है, ठीक है। O staff S P O S post code में जो है एस का, एस का मीन्स इसमें लिया जाएगा स्टाफ। संगठन के कार्यों में मदद करने वाले लोग क्या कहलाते हैं? स्टाफ कहलाते हैं, ठीक है। फिर है direction D, post S D, direction यानी निर्देशन। संगठन का कार्य सही दिशा में हो रहा है या नहीं ये देखना और इस दिशा है तो निर्देश दिया जाना, ये क्या कहलाता है? डायरेक्शन कहलाता है। सी ओ, सी ओ है, ठीक है ना, कोऑर्डिनेशन, सी ओ है जो कोऑर्डिनेशन समन्वय। संगठन में काम करने वाले विभिन्न इकाइयों के बीच समय, समयबद्ध सहयोग स्थापित करना क्या कहलाता है? समन्वय कहलाता है। मुने और रिले के अनुसार समन्वय किसी भी संगठन का हृदय है। तो याद रखना, देखिए समन्वय जरूरी है ना स्टाफ के बीच में कार्य के अनुसार। अगर स्टाफ कर्मचारी के बीच में अगर समन्वय नहीं है, तालमेल नहीं है, तो काम होगा क्या? नहीं होगा। तो मुन्ने और रिले कहते हैं कि समन्वय किसी भी संगठन का हृदय है। समन्वय जो है किसी भी संगठन का हृदय है। उसके बाद देखिए आर, आर में होगा रिपोर्टिंग, ठीक है, रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग या फिर फीडबैक प्राप्त करना। संगठन के कार्यों की प्रगति कितनी हुई कितनी नहीं हुई, इसकी रिपोर्टिंग कहलाता है। इसकी जानकारी लेना कि काम किस दिशा में हुआ, कितना हुआ, ठीक है, इसकी जो है जानकारी लेना रिपोर्टिंग कहलाता है। उसके बाद में देखें बजटिंग, बी जो था पोस्ट कॉर्ब में C O R B, B है यहाँ बजटिंग, ठीक है, बजटिंग योजनाओं को पूरा करने के लिए जो है वित्त की व्यवस्था करना, यानी पैसों की व्यवस्था करना, पैसों से संबंधित जो भी आएगा वो बजटिंग में आएगा, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस के वर्ष को लोक प्रशासन विषय के लिए चरम उत्कर्ष का विषय कहा जाता है या वर्ष कहा जाता है। उन्नीस सौ सैंतीस का लोक प्रशासन विषय के लिए चरम उत्कर्ष, ठीक है, इसको जेनिथ या चरम उत्कर्ष का, का वर्ष कहा जाता है। दूसरे चरण में लोक प्रशासन के सिद्धांत दिए गए, इस कारण से इस, इस चरण को लोक प्रशासन का स्वर्ण युग कहा जाता है। लोक प्रशासन का स्वर्ण युग किस कौन से को कहा जाता है? ये, ये कहा जाता है दूसरे को, ठीक है ना, दूसरा चरण को। अब देखते हैं तीसरा चरण, ठीक है, तीसरा चरण, तीसरा चरण शुरू होता है उन्नीस सौ अड़तीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक का टाइम पीरियड रहता है। चुनौती का युग इसको कहा जाता है, चुनौती का युग, ठीक है। तीसरा चरण है चुनौती का युग, चुनौती का युग। 1938 में, 1938 में जो है चेस्टर बर्नार्ड, कौन सा बर्नार्ड? 1938 में चेस्टर बर्नार्ड, ठीक है, इनकी पुस्तक है function of the execute, executive जो है इनकी पुस्तक है फंक्शन ऑफ द एग्जीक्यूटिव, इनकी जो पुस्तक है इन्होंने पुस्तक लिखी और बर्नार्ड ने जो है अपनी इस पुस्तक में संगठन को सहकारी गतिविधियों का समूह बतलाया। जो संगठन है उसको क्या बताया? सहकारी गतिविधियों का समूह बतलाया बर्नार्ड ने। अब बर्नार्ड के अनुसार अपन बात करें तो संगठन के सिद्धांत जो है, संगठन के सिद्धांत व्यक्ति की उपेक्षा करते हैं। जो संगठन के वो सिद्धांत हैं व्यक्ति की उपेक्षा करते हैं भाई, ज़्यादा संसाधनों पर जोर देते हैं, व्यक्ति की क्या करते हैं? उपेक्षा करते हैं। अब, अब एल्टन मेयो आया है। एल्टन मेयो ने जो है अपने हार्थुन प्रयोग से ये सिद्ध किया। एल्टन मेयो आए, इन्होंने जो अपना हार्थुन प्रयोग है, हार्थुन प्रयोग, ठीक है, ये सिद्ध किया कि किसी भी संगठन के लिए मानवीय तत्व भी महत्वपूर्ण होता है। इन्होंने कहा कि जो किसी भी संगठन के लिए मानवीय तत्व भी महत्वपूर्ण होता है। संगठन प्रशासन के सिद्धांत औपचारिक संरचना पर तो बल देते हैं। जो संगठन जो होते हैं या जो प्रशासन है, ये सिद्धांत जो औपचारिक संरचना पर तो बल देते हैं, लेकिन संगठन में काम करने वाले मानव की भावनाओं की क्या करते हैं, उपेक्षा करते हैं। कि औपचारिक तौर पर ये बल तो देते हैं, औपचारिक संरचना पर बल देते हैं, लेकिन जो है मानवीय जो भावनाएं हैं उनकी ये उपेक्षा करते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं आगे। 1946 में हर्बर्ट साइमन आए। 1946 में कौन से साइमन आते हैं? 1946 में हर्बर्ट साइमन आते हैं, ठीक है। हर्बर्ट साइमन ने जो है पुस्तक का नाम है proverbs, proverbs in administration, proverbs in administration इनकी पुस्तक है, इन ये लेख है, देखिएगा हर्बर्ट साइमन का प्रोवर्ब्स इन एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये लेख है। प्रशासन में इनको लोकोक्तियाँ कहा जाता है, प्रशासन में लोकोक्तियाँ। साइमन ने इस लेख में प्रशासन के तथाकथित सिद्धांतों को लोकोक्तियों की संज्ञा दी है। जो तथाकथित जो सिद्धांत हैं उनको लोकोक्तियाँ कहा है। लोकोक्तियाँ इनकी लोकोक्तियों का जो है इनकी संज्ञा दी है किसने? हर्बर्ट साइमन ने 1946 में इनका लेख है प्रोवर्ब्स इन एडमिनिस्ट्रेशन। अब साइमन के अनुसार बात करें तो प्रशासन के ये सभी तथाकथित सिद्धांत एक दूसरे को काटते हैं। क्या करते हैं? एक दूसरे को काटते हैं। कैसे एक दूसरे को काटते हैं? केंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण, आदेश की एकता, आदेश की बहुलता, एक दूसरे को काट रहे हैं ना। अब बात करते हैं रॉबर्ट डाहल आए। उसके बाद रॉबर्ट डाहल ने उन्नीस सौ सैंतालीस में जो है science of publicadministration, Robert Dahl आए। रॉबर्ट डाहल उन्नीस सौ सैंतालीस में साइंस ऑफ publicadministration यानी थ्री प्रॉब्लम्स, डाहल की पुस्तक है science of publicadministration three problems 1947 में ये पुस्तक आती है। डाहल ने अपनी पुस्तक में ये लिखा, क्या लिखा? जब तक लोक प्रशासन में तुलनात्मक अध्ययन नहीं होगा। डाहल क्या कहते हैं? डाहल कहते हैं कि जब तक लोक प्रशासन में तुलनात्मक अध्ययन नहीं होगा तब तक लोक प्रशासन के सिद्धांत नहीं बनाए जा सकते। ये कहते हैं कि जब तक लोक प्रशासन में तुलनात्मक अध्ययन नहीं होगा तब तक लोक प्रशासन के सिद्धांत नहीं बनाए जा सकते। तो इसी को लेकर जो है चौथा चरण आता है। चौथा चरण का टाइम पीरियड 1948 से 1970 तक का आता है। इस जो चरण इसको कहा जाता है पहचान का संकट, 1948 से 1970 के मध्य चौथा चरण। अब रॉबर्ट डाहल ने जो है अपनी पुस्तक, रॉबर्ट डाहल की पुस्तक है science of publicadministration three problems, ऊपर हमने पुस्तक देखी, में ये लिखा कि जब तक लोक प्रशासन में तुलनात्मक अध्ययन नहीं होगा तब तक लोक प्रशासन विषय के सिद्धांतों का निर्माण नहीं किया जा सकता। तो चीनी विद्वान एफ डब्ल्यू रिक्स, कौन से आए? एफ डब्ल्यू रिक्स आए। एफ डब्ल्यू रिक्स आए। एफ डब्ल्यू रिक्स 1956 में अपना पहला उन्होंने मॉडल दिया, पहला मॉडल दिया, क्या दिया? औद्योगिकता कृषि का मॉडल दिया। इसे औद्योगिकता कृषि का कृषि का मॉडल कहा जाता है। एफ डब्ल्यू रिक्स कहते हैं, 1956 में आते हैं, ठीक है।
रिक्स ने इस जो अपना मॉडल है, मॉडल में विश्व को दो भागों में विभाजित किया। विश्व को कितने भागों में विभाजित करते हैं? दो भागों में डिवाइड करते हैं। अत्यंत विकसित देशों को औद्योगिका, जो अत्यंत विकसित देश थे उसको उसको क्या कहा? औद्योगिका, तथा अत्यंत जो पिछड़े हुए देश हैं उनको कृषि का कहा। क्या कहा? कृषि का कहा। उन्नीस सौ सत्तावन में रिक्स ने जो अपने पुराने मॉडल में संशोधन किया, उन्नीस सौ सत्तावन में, सॉरी, उन्नीस सौ सत्तावन में जो है इन्होंने जो अपना पुराना मॉडल है, इन्होंने इस पुराने मॉडल में संशोधन करते हुए उसके स्थान पर जो है इन्होंने डिफ्रेक्टेड, यानी कि डिफ्रेक्टेड तथा डिफ्रेक्टेड प्रिज्मेटिक फ्यूज्ड मॉडल दिया। इन्होंने सत्तावन में जो है इसमें संशोधन किया और डिफ्रेक्टेड प्रिज्मेटिक फ्यूज्ड मॉडल इन्होंने दिया। और रिक्स क्या कहते हैं आगे, ऐसे देश जहां विकास का प्रकाश अत्यधिक फैला हुआ है, जहां विकास का यानी विकास का प्रकाश का मतलब विकास अत्यधिक हुआ हुआ है, उसे डिफ्रेक्टेड कहा, तथा जहां विकास की किरणें अभी तक नहीं पहुंची उन्हें फ्यूज्ड कहा। ठीक है, अब रिक्स की बात आगे देखें तो ऐसे देश जहां कुछ भागों का विकास हुआ, कुछ भागों का विकास हुआ, लेकिन कुछ भाग अभी भी पिछड़े हुए, उन्हें क्या कहा? प्रिज्मेटिक कहा। प्रिज्मेटिक में कुछ भाग प्रकाश में रहते हैं, कुछ भाग अंधेरे में रहते हैं। प्रिज्मेटिक देखा होगा आपने। उसी तरीके से जो कुछ में तो विकास हुआ लेकिन कुछ में नहीं हुआ। ठीक है, अब रिक्स आगे क्या कहते हैं, प्रिज्मेटिक समाजों में दो विपरीत प्रकार की संस्कृतियां एक साथ चलती हैं। प्रिज्मेटिक जो होते हैं समाज, उसमें दो विपरीत प्रकार की संस्कृतियां एक साथ चलती हैं। रिक्स ने प्रिज्मेटिक समाज में पाए जाने वाले प्रशासनिक व्यवस्था को क्या कहा था? साला कहा। क्या जो पाए जाने वाले प्रशासनिक व्यवस्था को साला कहा। अब रिक्स आगे क्या कहते हैं, रिक्स की बात आगे करें। रिक्स क्या कहते हैं? रिक्स कहते हैं साला की मुख्य विशेषता ये है कि वहाँ के प्रशासन न केवल अपने परिवेश से प्रभावित होता है बल्कि परिवेश को प्रभावित करता है। इन्होंने कहा कि जो साला की प्रमुख विशेषता ये है कि ये वहाँ के प्रशासन को न केवल अपने परिवेश में प्रभावित करता है, अपने परिवेश से क्या करता है, एक तो प्रभावित तो होता ही है बल्कि उसके साथ परिवेश को प्रभावित भी करता है। ठीक है, रिक्स आगे कहते हैं कि विकासशील देशों की राजनीतिक व्यवस्था वहाँ के प्रशासन को तथा प्रशासनिक व्यवस्था राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करती है। कि राजनीतिक व्यवस्था प्रशासन की व्यवस्था को, प्रशासनिक व्यवस्था राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करती है। रिक्स के इस निष्कर्ष से राजनीतिक प्रशासन द्विविभाजन की अवधारणा अप्रासंगिक प्रासंगिक हो जाती है। ठीक है, द्विविभाजन की जो है इससे निष्कर्ष से जो रिक्स कहें कि ये कहते हैं कि दोनों एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, तो इस हिसाब से जो राजनीतिक प्रशासन के जो द्विविभाजन की अवधारणा क्या है, अप्रासंगिक हो जाती है। तो ये वीडियो था लोक प्रशासन के संदर्भ में। आगे पढ़ेंगे नवीन लोक प्रशासन के संदर्भ में। लोक प्रशासन से संबंधित संपूर्ण वीडियो आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे।
आपसे निवेदन, इस चैनल को आगे बढ़ाएं, प्रेम दें, अपना प्यार दें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार।